अगर आप बेस्ट क्वालिटी में वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, अगर आपके पास लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप अगर लो कॉन्फ़िगरेशन का है और उसमें आपको ये चिंता रहता है कि भाई मेरे लो कॉन्फ़िगरेशन वाले लैपटॉप या डेस्कटॉप में किस तरह से वीडियो एडिटिंग होगा, तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। देखो, जैसा कि हम सबको पता है कि अगर हम प्रीमियर प्रो या फिर फाइनल कट प्रो जैसे सॉफ्टवेयर अगर हम यूज़ करेंगे ना, तो उसके लिए हमारा लैपटॉप हो या फिर डेस्कटॉप हो तो उसका कॉन्फ़िगरेशन बहुत ही अच्छा चाहिए होता है, तभी आप उसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन एक ऐसा सॉफ्टवेयर के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप का कॉन्फ़िगरेशन अगर लो भी है ना, तो भी आप इस सॉफ्टवेयर को ईजिली आप चला पाओगे और जितने भी आपका जो है प्रोफेशनल लेवल का वीडियो एडिटिंग है ना, आप आराम से कर पाओगे। जी हाँ, उस सॉफ्टवेयर का नाम है filmora और ये filmora जो सॉफ्टवेयर है ना, ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। यानी कि जितने भी आप जो है यूट्यूबर देखोगे या फिर जितने भी आप इंस्टाग्राम के रील्स आप देखोगे या फिर फेसबुक के लिए जो भी वीडियो बनाते हैं या फिर सोशल मीडिया मार्केटिंग के लिए भी जो भी यूज़ करते हैं, अगर आप जो है एक ऐसा सॉफ्टवेयर चाहते हो जो कि लो कॉन्फ़िगरेशन में मेरा सारा काम कर दे और कोई परेशानी ना आए, तो आपको जो है filmora वाले इस सॉफ्टवेयर का आपको यूज़ आपको करना चाहिए। और एक चीज़ आपको जानना जरूरी है कि जैसे कि प्रीमियर प्रो और फाइनल कट प्रो को यूज़ करना बहुत ही हार्ड होता है, लेकिन अगर कोई ऐसा आदमी है जिसने ज़िंदगी में कभी भी वीडियो एडिटिंग नहीं किया होगा ना, तो वो भी इस सॉफ्टवेयर को एक बार चलाने के बाद वो ईजिली जो है वीडियो एडिटिंग वो कर पाएगा। इसको यूज़ करना और किसी सॉफ्टवेयर के मुकाबले बहुत ही आसान है। इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने के लिए मिनिमम कॉन्फ़िगरेशन वाला क्या लैपटॉप या डेस्कटॉप होना चाहिए, उसका भी डिटेल मैं आपको इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मैं आपको मैं दे दूंगा, जहां से पूरा जानकारी भी ले सकते हो, प्लस उसको जो है आप जो है डाउनलोड करके इसको आप जो है यूज़ भी आप कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो में हम देख लेते हैं फटाफट कि कैसे आप जो है बहुत ही ईजी तरीके से filmora के इस सॉफ्टवेयर में आप जो है वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। जितने भी मेन मेन चीज़ें हर चीज़ में आपको मैं बताऊंगा और ये वीडियो देखने के बाद आप एक प्रोफेशनल लेवल का अच्छा से वीडियो एडिटिंग आप कर पाओगे, आपको कोई भी परेशानी आपको नहीं आएगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने filmora 11 सॉफ्टवेयर को हमने खोल लिया है। वंडरशेयर filmora 11 ओपन करने के बाद आपके पास इस तरह का डैशबोर्ड आएगा, जहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे Instant Mode दिया गया है, ऑटो रिफ्रेम दिया गया है, ऑटो बीट सिंक्रोनाइज का ऑप्शन दिया गया है, Screen Recording कर सकते हो, AI portrait का ऑप्शन दिया गया है। ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा, बहुत ही कमाल का चीज़ है ये, इसको यूज़ करके आपको मज़ा आ जाएगा। उससे पहले मैं आपको बेसिक चीज़ में सिखा देता हूँ ताकि आपको जो है एक क्लियर आइडिया मिल जाए कि ये कैसे कैसे काम करता है। देखो, कोई भी प्रोजेक्ट स्टार्ट करने से पहले आप किस फ्रेम में इसको एडिट करना चाहते हो उसके लिए पहले से ही आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। देखो, अगर आपको सिक्सटीन टू नाइन में अगर आपको वीडियो एडिट करना है तो ये सिलेक्ट करो। इंस्टाग्राम के लिए ये nine is to sixteen portrait mode है। अगर आप यूट्यूब स्टोरीज या फिर यूट्यूब शॉर्ट्स बनाते हो तो ये वाला आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। आप जो है फोर is to three standard हो गया, बिजनेस हो गया, सिनेमा हो गया, यानी कि यहाँ पे आपको प्री आपको जो है टेम्पलेट आपको दिया गया है, वहाँ से आपको जिस भी आपको जो है फ्रेम साइज़ में आपको एडिट करना है उसको सेलेक्ट करके अगर आप न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करोगे तो इसी फ्रेम साइज़ में आप अपने वीडियो को आप एडिट आप कर पाओगे।
सबसे पहले कोई सी भी अगर हम वीडियो को अगर हम जो है स्टार्टिंग से अगर हम एडिट करना चाहते हैं ना, तो यहाँ पे देखो न्यू प्रोजेक्ट है, इसको हमको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे हम न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करेंगे हमारे पास ये आपका पास ये विंडो आपका आ जाएगा। और उसके बाद आप कोई भी अगर वीडियो फुटेज अगर में एडिट करना चाहते हो या किसी भी वीडियो को लेकर आप एडिट करना चाहते हो तो वो फाइल आपको पहले यहाँ पे लाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो ये एरो वाला ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है और अपने जहाँ भी आपने रखा होगा जिस भी फोल्डर में, वहाँ से जाके आप जो है इसको ले सकते हो। मान लो जैसे यहाँ पे ये वाला है तो इसको मैंने ले लिया, ठीक है। तो इस तरह से आपको जितने आपके पास फुटेज हैं आप, या फिर जो भी आपका वीडियो क्लिप है या फिर आपके पास ऑडियो क्लिप है या फिर कोई भी आपके पास फ़ोटो है या कुछ भी है, यहाँ से आप जो है ईजिली एक एक करके आप जो है यहाँ पे ला सकते हो ताकि इसमें आप काम कर सको, या फिर एक साथ जो है इन सबको एक बार सेलेक्ट करके भी आप ये कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने सैंपल के लिए यहाँ पे मैंने तीन चार जो है वीडियो फुटेज मैंने लिया है। अब देखो ये टाइमलाइन पे लाने के बाद देखो ये हमारा वीडियो है, इसको मैं एक बार प्ले कर देता हूँ। देखो ये वीडियो है। अब मान लो इस वीडियो में मुझे ना स्टार्टिंग में कट लगाना है या बीच में कट लगाना है या एंडिंग में कट लगाना है, तो कैसे होगा। देखो यहाँ पे यहाँ पे आओ, यहाँ पे जो कैंची वाला ऑप्शन है इसमें क्लिक कर दो, स्टार्टिंग में आपका कट हो गया। लास्ट में करना है तो यहाँ पे कट लगा दो, बीच में करना है तो यहाँ पे कर दिया, फिर और बीच में करना है तो बीच में ऐसे कर दिया। अब उसको डिलीट करना है तो यहाँ से ऐसे इसको डिलीट कर दो, या कीबोर्ड से भी डिलीट कर सकते हो। आगे करना है तो यहाँ से भी इसको डिलीट कर दो, पीछे करना है यहाँ से भी आप डिलीट कर सकते हो, ठीक है। अब मान लो इसको मुझे स्टार्टिंग में इसको ले जाना है तो या तो आप सेलेक्ट करके आप ड्रैग करके आगे पीछे कर सकते हो, या फिर स्टार्टिंग में ले जाना है तो राइट क्लिक रिपीट डिलीट कर दो, एकदम सामने में चलाएगा। अब देखो ये हमारे पास जो है ये वीडियो फुटेज है। अब बहुत बार ऐसा होता है कि हमको जो है सिर्फ लास्ट में, वीडियो के लास्ट में और स्टार्टिंग पार्ट में हमको जो है ट्रिम करना पड़ता है, तो वो जो है शॉर्टकट आप इजीली कर सकते हो। उसके लिए क्या है ना, लास्ट में जो है इसको सेलेक्ट करके बस इसको ड्रैग करके जो है आगे पीछे करके जो है ट्रिम कर सकते हो, या फिर स्टार्टिंग में भी जो है ड्रैग करके इसको जो है यानी कि देखो ड्रैग करके जो है आगे पीछे आप जो है देख के फुटेज को जहाँ पे आपको चाहिए, यहाँ पे आप स्क्रीन में भी देखो और जहाँ पे चाहिए वहाँ पे आपको ऐसे छोड़ दो। फिर आप इसको प्ले करोगे तो इस तरह से आप जो भी आप ट्रिम करोगे तो इस तरह से आप जो है कट करके आप जो है किसी भी वीडियो को, ये बेसिक चीज़ मैंने आपको बताया कि कैसे आप ट्रिम करते हैं और किस तरह से है, ये बेसिक चीज़ें है, ठीक है। अब मैं आपको जो है मेन आपको जो है डैशबोर्ड में ले जाता हूँ। आशा करता हूँ कि आप ये चीज़ आपने ये समझ गए होंगे। इसको अगर आप सेव करना चाहते हो प्रोजेक्ट को तो भी आप सेव कर सकते हो, तो इसको हमको सेव नहीं करना है तो मैं इसको मैं नो कर देता हूँ। अब देखो ये हमारा जो है मेन हमारा डैशबोर्ड आ गया। अब इसमें देखो मैं एक एक चीज़ करके मैं फटाफट आपको मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि filmora 11 इस सॉफ्टवेयर से आप जो है कितना आसानी से अपने काम को, घंटों के काम को आप जो है मिनटों में आप कर सकते हो। सबसे पहले देखो यहाँ पे Instant Mode दिया गया है। अब Instant Mode का क्या मतलब होता है, देखो बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास बहुत सारे मल्टीपल क्लिप्स होते हैं, लेकिन हमको उसको जो है यानी कि स्प्लिट करना, उसमें इफेक्ट लगाना, यानी कि उसमें बहुत सारा काम होता है जिसको हमको करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है या फिर हमारे पास उतना टाइम नहीं होता है। तो देखो यहाँ पे जो है आपको पहले से ही जो है टेम्पलेट दिया गया है, बना बनाया टेम्पलेट है, बस आपको अपना जो है देखना है कौन सा आपको जो पसंद आ रहा है। बस आपके पास जो भी फुटेज है या फिर वीडियो है या कोई भी फाइल है उसको आपको जो है ऐड करना है, उसके बाद आपको कर देना है। मान लो मैं एक एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, ठीक है, इसको ये मुझे ठीक लग रहा है। अब इसके मुझे इसके ऊपर मुझे जो है काम करना है। तो क्या करना है, यहाँ पे देखो ये एरो जैसा ऑप्शन है, इसको आप क्लिक करो। तो क्लिक करने के बाद आपके पास ये विंडो आ जाएगा और इसमें आप जो जो वीडियो आप ऐड करना चाहते हो या फिर कोई भी फाइल आपका वो ऐड करना चाहते हो, यहाँ पे प्लस करो और प्लस करने के बाद आप ऐड कर लो। मान लो जैसे मैं ये ऐड करना चाहता हूँ तो मैंने ऐसे ऐड कर दिया, तो देखो ये ऐड हो गया यहाँ पे, है ना। और मुझे और भी ऐड करना है तो ये इंपोर्ट है, इसमें मैंने क्लिक किया। कम से कम पाँच छः मैं क्लिप ले लेता हूँ फटाफट, ताकि आपको जो है बताने में जो है आसानी रहे कि किस तरह से ये काम करता है, ठीक है। तो चलो मैं जो है चार पाँच क्लिप लेता हूँ आपको समझाने के लिए। तो देखो चार पाँच मैंने क्लिप ले लिया। अब देखो ये Instant Mode कैसे काम करता है। मान लो ये चार पाँच मेरा आ, फाइल है, अब इसके ऊपर मुझे काम करना है लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है, तो यहाँ पे देखो ऑटो क्रिएट में मैं क्लिक करूँगा। तो ऑटो क्रिएट में क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिक आपका हर चीज़ जो भी आपका आपने इफेक्ट देखा है, देखो ये ऑटोमेटिक ये स्टार्ट हो गया, देख रहे हो आप। अब और एक चीज़ बता दूँ, जैसे आप ये करोगे तो यहाँ पे ये जो है कुछ लिखा हुआ आएगा, ठीक है। लेकिन अब आप सोचोगे भाई इसको मैं कैसे हटाऊँ, तो इसको भी आप अपने तरीके से इसको जो है हटा सकते हो। कुछ नहीं करना है आपको, इसको चेंज करना है। इसमें आपको जो है डबल क्लिक करो और डबल क्लिक करने के बाद इसको जो है ईजिली आप चेंज कर सकते हो। जैसे मैं आपको जो है यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ ईजी वीडियो एडिट, ठीक है, ये मैंने लिखा। अब इसको मुझे बड़ा छोटा करना है तो इसको मैं बड़ा छोटा कर सकता हूँ, यहाँ पे ड्रैग करके ऊपर नीचे कर, कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है किसी भी इफेक्ट में जाके इस तरह से आप जो है टेक्स्ट को ईजिली आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे भी बहुत सारा ऑप्शन है देखो राइट साइड में, यानी कि बहुत ही ईजी है ये। एक जो है कोई भी बिगनर आदमी भी, यानी कि जो किसी ने कभी वीडियो एडिटिंग नहीं किया होगा ना, वो भी एक बार देख के ईजिली कर लेगा, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं प्ले करता हूँ। तो इस तरह से जो है आप जो है ईजिली आप कर सकते हो। अब मान लो कि ये वाला मैंने इफेक्ट मैंने किया, ये मुझे उतना पसंद नहीं आया, ठीक है, इसको मुझे चेंज करना है, तो आपको जो है स्टार्टिंग से जाकर कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखो पहले से प्री डिफाइंड आपका जो है यहाँ पे दिया गया है। डिटेल में जानकारी के लिए यहाँ पे आप जो है ऊपर में क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो पूरा ऑल टेम्पलेट्स का आपको जो है दिया गया है, कौन सा थीम चाहिए, कौन सा स्टाइल चाहिए, कौन सा मूड चाहिए, हर चीज़ यहाँ पे दिया गया है। तो मान लो यहाँ पे मैं आपको जो है, मान लो मैं ट्रैवल लेता हूँ, ठीक है, ट्रैवल लेता हूँ। अब यहाँ पे देखो बहुत सारे मेरे पास प्री डिफाइंड यहाँ पे जो है मेरे पास टेम्पलेट आ गए। अब मान लो मैं एग्जांपल के लिए इसको मुझे यूज़ करना है, इसको मुझे पसंद आ गया, तो यहाँ पे क्या करना है, ये देखो एरो जैसा है, इसको मैं क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे देखो एक, हाँ, आपके पास एक ऐसा पॉपअप आएगा कि आप इसको क्या सेव करना चाहते हो, यानी कि आपने ये वाला पहला वाला जो है उसको, या फिर इसको हटा के आप नया करना चाहते हो। तो देखो मैं इसमें कोई सेव नहीं करना चाहता, मुझे पसंद नहीं आया तो मैं नो कर दूंगा। तो नो करने के बाद अब ये वाला जो इफेक्ट है ना, ये इसमें ऐड हो जाएगा। ऐसे यहाँ पे यहाँ पे स्क्रॉल करके जितने भी मिलेगा किसी को भी आप यहाँ पे जो है आप जो है इस तरह से ऐड करके आप जो है देख सकते हो। फिर आपको जो फाइनल आपका प्रोडक्ट जो आपको बेस्ट लगे उसको यहाँ पे से यहाँ पे राइट साइड के नीचे में देखो एक्सपोर्ट यहाँ पे करके आप जो है इसको सेव अप कर सकते हो।
अब देखो ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है। अब जैसे मैंने आपको बताया था इसमें भी क्लिक करके जैसे आपको चेंज करना है तो वैसे भी इसको जो है ईजिली आप जो है चेंज आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ, ठीक है। इस तरह से आप किसी भी चेंज कर सकते हो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। अब मान लो इस वीडियो में जो म्यूज़िक जो चल रहा है वो आपको पसंद नहीं है या फिर आपको चेंज करना है, तो कुछ नहीं, यहाँ पे आपका जो है म्यूज़िक सेटिंग्स में जाके इस वॉल्यूम को जो है पूरा कम कर दो, फिर आपके पास जो है कोई भी वॉल्यूम इसमें नहीं आएगा। फिर बाद में जाके आप जो अपने मर्जी के हिसाब से भी इसमें जो है म्यूज़िक ऐड करके आप जो है आप काम में आप ला सकते हो। अब सब आपका कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फाइल का नाम दे देना है, कहाँ पे सेव करना है और यहाँ पे कौन सा सेटिंग्स चाहते हैं, यहाँ पे सब दिया गया है। अपने हिसाब से सब सेटिंग्स करके यहाँ पे एक्सपोर्ट में करोगे आपका जो है एक्सपोर्ट हो जाएगा। अब हम देख लेते हैं कि ऑटो रिफ्रेम को कैसे यूज़ किया जाता है और उसको यूज़ करके कैसे आप अपने काम को बहुत आसान आप बना सकते हो। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास जो वीडियो फाइल होता है उसका फ्रेम हमको पसंद नहीं आता या फिर फ्रेम को चेंज करना पड़ता है तो उसमें बहुत ही प्रॉब्लम होता है। तो इसमें बहुत ही ईजिली किसी भी वीडियो के फ्रेम को आप चेंज कर पाओगे। तो मैं दिखा देता हूँ, इसको मैं क्लिक करता हूँ। अब क्लिक करने के बाद आपके पास एक ऐसा आपके पास जो है इंटरफेस आएगा। अब देखो मैं कोई भी एक जो है वीडियो में फाइल में आपको ले लेता हूँ, फिर मैं आपको मैं बताता हूँ। मान लो मेरे पास एक जो है फाइल है, ठीक है, मान लो आ, ये वाला मैं फाइल में लेता हूँ, ठीक है, ये है। इसको अगर आपको प्ले करके देखना है, मैं एक बार प्ले करके आपको मैं दिखा देता हूँ। मान लो जैसे ये वाला मेरे पास एक जो है वीडियो फाइल है, लेकिन इसका होगा ना ये आपका जो है नाइन इस टू सिक्सटीन, यहाँ पे देखो एक्सपेक्ट रेशियो नाइन इस टू सिक्सटीन का है, लेकिन मुझे चाहिए इसको जो है वाइड फॉर्मेट में मुझे चाहिए, इसको मुझे चेंज करना है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो देखो इसको मैं एक बार स्टॉप कर लेता हूँ। यहाँ पे देखो क्या करना है, यहाँ पे मुझे चेंज करना है इसको, तो मैंने चेंज कर दिया सिक्सटीन इस टू नाइन, ठीक है। अब सिक्सटीन इस टू नाइन में चेंज करने के बाद यहाँ पे मुझे जो है एनालाइज है, इसको मुझे क्लिक करना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिक इसको जो है एनालाइज करेगा और आपके लिए फ्रेम तैयार करेगा, आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। अब देखते रहो, बहुत ही ईजी मैजिक तरीके से आपका काम हो जाएगा। ये आपका हो गया। अब इस फ्रेम को जो है आप अपने हिसाब से जो ऊपर नीचे कर सकते हो। अब इसका आउटपुट कैसा होगा वो भी मैं आपको मैं, आपको मैं बताऊंगा। तो मुझे चाहिए कि मैं नहीं, मैं इतना में जो है मुझे जो है मुझे वाइड में या ऐसा मुझे फ्रेम चाहिए, तो सिक्सटीन इस टू नाइन में मुझे चाहिए। तो इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैंने इसको जो है कर दिया। अब देखो ये मेरा जो है जो आपका जो है नाइनटीन इस टू सिक्सटीन रेशियो में जो आपका फ्रेम था ये आपका सिक्सटीन इस टू नाइन में आपका कन्वर्ट हो चुका है। अब मैं एक बार इसको प्ले करके आपको मैं दिखाता हूँ। देखो आपने देखा वही चीज़ था, लेकिन ये जो है इस फ्रेम में ये कन्वर्ट हो चुका है। तो इस तरह से बहुत बार ऐसा होता है कि आपके पास जो है सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो का है, इसको आपको चेंज करना है तो वही यहाँ पे सेलेक्ट करो और जो भी रेशियो पसंद है वहाँ से सेलेक्ट करके आप जो ईजिली किसी भी वीडियो का फ्रेम आप जो चेंज आप कर सकते हो। और उसके बाद आपको जो है एक्सपोर्ट करना है, यहाँ पे एक्सपोर्ट करो और इसको आप सेव कर लो। अब हम देख लेते हैं कि filmora में आप जो है ऑटो बीट सिंक्रोनाइज को कैसे आप यूज़ कर सकते हैं और कैसे अपनी जो है वीडियो फाइल को एक जो है बहुत ही मज़ेदार आप बना सकते हैं। तो देखो इसके लिए आपको क्या करना है, इसको पहले क्लिक करना है, खोल देना। अभी कैसे काम करता है ना इसका जादू आप देखोगे आप। तो सबसे पहले मैं जो है कुछ जो है वीडियो फाइल यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। अब ये आपके पास हो चुका है। अब ये जो है ऑटो बीट सिंक्रोनाइज का मतलब क्या होता है, अब आप बहुत सारे लोग को पता नहीं होगा। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे आ, कोई म्यूज़िक होता है या फिर हमारा कोई वीडियो होता है उसमें म्यूज़िक चल, चल रहा होता है, तो म्यूज़िक के साथ हमको जो है वो कट लगाना पड़ता है। तो ऐसे में क्या होता है कि हमारे पास जो है एक टाइम का एक बहुत कमी होता है और, और जो है बहुत टाइम लग जाता है, घंटों घंटों लग जाते हैं बीट को सुन सुन के उसमें कट लगाने का, इफेक्ट लगाने का। तो ये काम आपका बहुत ही आसान आपका कर देता है। अब जो हमने हाँ ये जो वीडियो फुटेज तो ले लिया, अब उसमें मुझे म्यूज़िक कौन सा देना है, तो उसके लिए यहाँ पे देखो ऑटो बीट सिंक्रोनाइज है, इसको आपको यहाँ पे जो है क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो या पहले से प्री डिफाइंड एक जो है पहले से आपको जो है म्यूज़िक दिया रहेगा। तो अगर आपको इसको यूज़ नहीं करना है तो बेसिकली ज़्यादातर लोग अपने हिसाब से म्यूज़िक ऐड करते हैं, तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपने हिसाब से कोई भी म्यूज़िक ले लो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये वाला म्यूज़िक मैंने ले लिया। अब लेने के बाद पूरे म्यूज़िक में आपको कौन सा पार्ट आपको पसंद है या कौन सा पार्ट में आप जो है उसको यूज़ करना चाहते हो, तो यहाँ से ड्रैग करके आप इसको जो है सुन के आप जो है सिलेक्ट आप कर सकते हो। आप देखो, आप देखा, अब मैं यहाँ से जो है इसको मैं बीट में सेलेक्ट करूँगा। ये मैंने जो है अपना सेलेक्ट कर लिया। इस तरह से पूरे म्यूज़िक में जो कोई भी पार्ट आप यहाँ से ऐसे ही आप सेलेक्ट कर लेना। अब बीट कट, यानी कि बीट कट मुझे फास्ट चाहिए या फिर मुझे थोड़ा और स्लो चाहिए या फिर थोड़ा और स्लो चाहिए या फिर पूरा ही स्लो चाहिए, तो मुझे जो है पूरा फास्ट जो है बीट कट चाहिए। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको एनालाइज में आपको क्लिक कर देना है। अब आपका ये बैठे बैठे आपका सारा काम ये ऑटोमेटिक कर देगा, आपको कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो इसका जो है मज़ा क्या आता है। आपने ये ध्यान दिया कि जैसे जैसे बीट हो रहा है तो बीट के साथ साथ आपके फ्रेम में ऑटो कट भी लग रहा है और इफेक्ट भी ऐड हो रहा है। मैं फिर से मैं प्ले कर रहा हूँ, आप ध्यान से आप देख लेना। आप आपने देख लिया। इस तरह से आपका सब हो जाने के बाद आप यहाँ पर जो है एक्सपोर्ट टू टाइमलाइन में करोगे और फिर वहाँ से आप जो है इसको ईजिली आप जो है एक्सपोर्ट आप कर सकते हो। अब इसके बाद आपके पास जो है ये पीसी स्क्रीन का ऑप्शन आएगा, इसको अगर क्लिक करोगे ना तो अपने मॉनिटर को जो है आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो। जैसे कि मेरे आप जो है कंप्यूटर में ये जो स्क्रीन देख रहे हो ना, इसमें आप जो भी मान लो आप जो है गेमिंग करते हो या फिर कोई भी चीज़ करते हो, उसके स्क्रीन को रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो यहाँ से क्लिक करके आप उस स्क्रीन को जो है रिकॉर्डिंग कर सकते हो। प्लस उसमें आप वॉइस ओवर भी दे सकते हो, आप उसमें जो है अपने आवाज़ को भी आप जो है ऐड करके उसमें आप कर सकते हो। तो ये सब चीज़ आप जो है यहाँ से आप कर पाओगे। अभी मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरा दूसरे सॉफ्टवेयर से ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा है, अगर इसमें मैं क्लिक करूँगा तो वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगा। तो कुछ नहीं है, इसमें क्लिक करके आप ईजिली जो है अपने स्क्रीन को आप जो है रिकॉर्ड आप कर सकते हो। इसके बाद आता है आपका जो है एआई पोर्ट्रेट मोड। अब ये वाला जो है ना, ये कमाल का ये आपका ये इफेक्ट है। इससे क्या होता है ना, कोई कोई भी वीडियो में अगर हमको इफेक्ट डालना हो ना तो हम जो इंस्टेंट बिना किसी मेहनत के उसमें इफेक्ट डाल लेते हैं और कितना मज़ा आएगा ये मैं आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये आप देख लो। तो इसको मैं आपको मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आपके पास जो है एक ऐसा आपके पास जो है ये डैशबोर्ड आ जाएगा। और ये वाला है ना, इस ऑप्शन में जाने के लिए आप जो है मान लो मेन अगर डैशबोर्ड में आप जाते हो तो यहाँ पे इफेक्ट में जाओगे तो इफेक्ट में जाने के बाद यहाँ पे एआई पोर्ट्रेट मोड में सेलेक्ट करोगे तो आपके पास यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। ये वाला जो है बैकग्राउंड रिमूव आपका ऑटोमेटिक हो, हो जाएगा, पहला वाला जो ऑप्शन देख रहे हो। और उसके बाद ये जितना देख रहे हो ना सब में इफेक्ट आप जो है जैसे कि यहाँ पे देखोगे इस तरह से इफेक्ट ऐड हो जाएगा। अब कैसे ऐड होगा, कैसे काम करता है, फटाफट मैं आपको मैं बता देता हूँ। अब यहाँ पे मैं जो है कोई भी एक मैं जो है फाइल आपको यहाँ पे पहले लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं जो है कोई भी एक फ़ाइल में ले लेता हूँ। चलो मैं कौन सा लूँ एक, चलो मैं देखता हूँ कौन सा अच्छा फुटेज रहेगा वो मैं देख लेता हूँ। तो मैं ये वाला एक मैं फ़ाइल में उठा लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं ड्रैग किया, ड्रैग करके मैं नीचे में ले गया। अब इसको मैं स्टार्टिंग में ले जाता हूँ। अब ये वाला एक बार देख लो ये वीडियो कैसा है। ये जैसे कि आप ये देख पा रहे हो ये वीडियो है। अब इसमें जो देखो कोई भी इफेक्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये जस्ट मैं आपको जो है सिखाने के लिए जस्ट एक एजुकेशनल पर्पज़ से मैं आपको मैं दिखा रहा हूँ, ताकि मेरा मकसद आपको सिखाना है। और इसको आप और आप अच्छा से करना चाहते हो तो आपको टाइम लगा के इसको जो है अच्छी तरह से करना पड़ेगा, तो आप ये कर पाओगे, ठीक है। अब देखो अब मुझे जो है ना, मुझे इतना ही चाहिए। मान लो जैसे ये लड़की जैसे डांस कर रही है, इसका मान लो जैसे ये डांस है, ताकि आपको इफ़ेक्ट अच्छा से हो सके। तो यहाँ से मैं इसको ड्रैग कर लेता हूँ, इसको मुझे छोटा करना है, यहाँ से मैंने छोटा कर लिया और इसको मैं यहाँ से इतना, ठीक है। अब इसको मैं जो स्टार्टिंग में ले जाता हूँ। अब मैं इसको मैं प्ले करके आपको मैं दिखाता हूँ एक बार। देखो ये सिंपल है। अब इसमें कैसे ये इफेक्ट ऐड होगा, जो भी आपका वीडियो फाइल है इसको क्लिक करके सेलेक्ट करो, इफेक्ट में जाओ, एआई पोर्ट्रेट में जाओ, तो देखो इसके में देखो ऐसा इफेक्ट आ गया। इसको मैं क्लिक करता हूँ तो देखो ऐसा आ गया। इसको आप और चेक करना चाहते हो, प्ले करना चाहते हो तो ऐसा देखो, ऑटोमेटिक ये ऐड हो गया। इसको मैं क्लिक करूँगा, ये देखो इसमें ऐसा इफेक्ट आ गया। अब ये वाला मैं क्लिक करता हूँ तो देखो इसमें ऐसा आ गया। तो इस तरह से जो है ना आप कितना भी आप जो है इफेक्ट आप यहाँ से दे सकते हो। अब इसमें और एक कमाल की चीज़ है कि अगर आपको किसी भी वीडियो में अगर आपको बैकग्राउंड को रिमूव करना है तो यहाँ पे ईजिली आप कर पाओगे। वो कैसे करना है मैं आपको मैं बता देता हूँ। मान लो जैसे कि मैंने एक जो है वीडियो मैंने लिया, इसको मैं ड्रैग करके यहाँ पे लिया है, ठीक है। अब देखो ये एक वीडियो है। अब इसमें मैं जो है इसको जो है एक बार मैं आपको मैं प्ले करके आपको मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि देख पा रहा हूँ ये एक हमारे पास जो है वीडियो है। अब इसमें मुझे है बैकग्राउंड को रिमूव करना है तो क्या करना है, इफेक्ट में जाना है, ए आई पोर्ट्रेट मोड है, इसको सिलेक्ट करना है और उसको जो है कैसे रिमूव होता है, इसका क्वालिटी कैसा है, इसको आपको बताने के लिए मैं आपको जो है इसके बैकग्राउंड में एक दो चीज़ मैं फ्रेम में ऐड कर देता हूँ, ठीक है। यानी कि बैकग्राउंड आपको दिखाना है ना, तो मैंने ये एक ऐड कर दिया और एक वाइट मैंने ऐड कर दिया, ताकि और ड्रैग करके थोड़ा मैं सामने ले जाता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से पता चले, ठीक है ना। और ये है। अब देखो जब चेंजेस होगा तो यहाँ पे कैसे चेंजेस होगा ये पता चलेगा, इस क्लिप में क्या चेंजेस होगा और इस क्लिप में क्या चेंजेस होगा आपको जो है अच्छी तरह से एक पता चल जाएगा कि ये कैसे कैसे काम करता है एक ही वीडियो में। अब ये कैसे काम करना है, मान लो इसका स्क्रीन मुझे हटाना है, अब इसको इसके पीछे मुझे बैकग्राउंड आपको क्या देना है वो यहाँ पे इसके नीचे टाइमलाइन के नीचे आप सेट कर दोगे कि मुझे ये वाला बैकग्राउंड देना है या फिर वाइट बैकग्राउंड देना है या फिर जो भी बैकग्राउंड है। अब करना क्या है, इफेक्ट में जाना है, ए आई पोर्ट्रेट मोड है, अब इसको आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करके ड्रैग करके लाना है और इसके ऊपर आपको छोड़ देना है। अब देखो ये हो गया आपका जादू। अब देखो इसका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। अब मैं प्ले करता हूँ, अब देखो आप देखा ये जो है रिमूव हो चुका है। अब देखो ये ऑटोमेटिक जो है इसके पीछे बैकग्राउंड था ग्रीन हट के ये वाला ऑटोमेटिक आ चुका है। अब ये देखो मैंने वाइट सेट किया है तो ये वाइट भी आ गया, ठीक है। और ये वाला जो था यानी कि किसी भी तरह का आप जो भी बैकग्राउंड नीचे में दे के, यानी कि इस टाइमलाइन के नीचे में जो भी आपको देना है बैकग्राउंड दो, और इस तरह से जो है आप जो है बैकग्राउंड को ईजिली आप रिमूव आप कर सकते हो। अब देखो मैंने जो है वीडियो क्लिप ऐड कर लिया है। अब मैं आपको यहाँ पे ना स्पीड रैंपिंग के बारे में बताऊंगा, जिसको यूज़ करके ना आप अपने वीडियो फुटेज को और भी कमाल का बना सकते हो। कैसे यूज़ होता है मैं आपको मैं बता रहा हूँ। तो कोई भी एक जो है आपका ये वीडियो है उसको मैं ले लेता हूँ, मैं ड्रैग करके मैं ले गया, ठीक है। इसको जो है मैं आपको एक बार प्ले करके आपको मैं दिखाता हूँ। ये है मेरा नॉर्मल वीडियो जैसे कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। अब इसमें मैं जो है स्पीड रैंपिंग से क्या होता है ना, मैं अपने हिसाब से जिस जगह मैं चाहूँ तो उसको फास्ट करता कर सकता हूँ, स्लो मोशन कर सकता हूँ, फास्ट कर सकता हूँ। यानी कि स्लो मोशन फास्ट आप जो है एक ही क्लिप में, यानी कि एक ही वीडियो में आप जो है फटाफट आप ईजिली आप कर पाओगे। कैसे कर पाओगे वो आप देख लो। वीडियो को आपको सिलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करना है, स्पीड में जाना है, स्पीड रैंपिंग इसको आपको सिलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके पास ये प्री डिफाइन आपके पास जो आ जाएगा। ये कैसे काम करता है ये मैं आपको मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि ये वाला मैंने सेलेक्ट किया, प्ले करके दिखाता हूँ।
ये देखो यहाँ पे स्पीड में गया, स्लो हो गया, फिर यहाँ पे स्पीड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है कर सकते हो। अब मान लो कि मुझे जो है अपने तरह से जो है कस्टमाइज़ इसको करना है, तो यहाँ पे कस्टमाइज़ में मैं क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद जहाँ जहाँ मुझे जो है इसको स्पीड स्लो करना है या फिर फास्ट करना है वहाँ पे मैं कर लूँगा। अब देखो मुझे यहाँ पे जो है बीच में जो है स्पीड को मुझे स्लो करना है या फास्ट करना है, जो भी करना है, तो यहाँ पे देखो प्लस वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे जो है एक पॉइंट आपको लग जाएगा, यानी कि जहाँ जहाँ आपको चेंजेस करना है वहाँ पे जो है इस तरह से पॉइंट लगा के आप जो है यहाँ पे पॉइंट आप लगा सकते हो। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, इधर भी मैंने क्लिक कर दिया, यानी आप जहाँ जहाँ चाहते हो। अब यहाँ पे मैंने पॉइंट लगाया, यानी कि इस जगह में, यानी कि मेरा वीडियो जब यहाँ पर आएगा तो ये क्या होगा, स्लो होना चाहिए, फास्ट होना चाहिए, वो आप अपनी तरफ से आप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं एक बार मैं फटाफट करके मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। इसको मैंने ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया, देखो मैंने ये अपने हिसाब से किया है। अब देखो आपको पता चल जाएगा कि कैसे कैसे काम करता है। अब आप देख लो, अब मैंने इसको प्ले किया, देखो यहाँ पे देखा, यहाँ पे फास्ट हुआ, फिर स्लो हुआ, अब देखो फिर फास्ट हो गया, फिर स्लो हो गया, यहाँ पे देख रहे हो, फिर लास्ट में फिर थोड़ा सा फास्ट हो गया। तो इस तरह से अपने जो है किसी भी वीडियो में आप जो है स्पीड अपने अपने हिसाब से आप जो है फास्ट या फिर स्लो मोशन कोई भी आप जो है ऐड अप कर सकते हो। और ये सब करने के बाद आपको जो है आपको ओके करना है, या फिर अगर आप इस टेम्पलेट को यानी कि इस डिज़ाइन को अगर आप सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे जो है सेव एज कस्टम में सेव करोगे तो इसको आप जब भी आप यूज़ करना चाहते हो तो आपको जो है इतना आपको बार बार आपको करना नहीं पड़ेगा, आप अपने हिसाब से जो है आप ये कर सकते हो। और फिर इसको ओके करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट में क्लिक करना है और आपका जिस जो भी आपने चेंजेस किया रहेगा उसको आप जो ईजिली आप एक्सपोर्ट आप कर सकते हो। अब मैं आपको मैं बताऊंगा कि आप जो है मास्किंग आप कैसे कर सकते हो, क्योंकि देखो मास्किंग के ना अपने बहुत फ़ायदे हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास कोई वीडियो फाइल होता है जिसमें हमको किसी भी चीज़ को हाइड करना पड़ता है या फिर किसी भी चीज़ को हाईलाइट करना पड़ता है, तो उसके लिए मास्किंग जो है बहुत ही ईजी और बहुत ही अच्छा तरीका है। इससे आप अपनी वीडियो एडिट को और भी एडिटिंग को और भी प्रोफेशनल और भी अच्छा बना सकते हो। देखो ये काम कैसे करता है मास्किंग, अपने ज़रूरत के हिसाब से इसको यूज़ में लाने के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। मान लो देखो मेरे पास ये एक वीडियो फुटेज है, ठीक है। अब इसके ऊपर मुझे मास्किंग करना है और यहाँ पे मैं इसके पीछे बैकग्राउंड में मान लो कि जैसे मैंने ये वाला एक जो है मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब इसको मैंने जो है ऊपर कर दिया और इसको मैंने नीचे कर दिया, ठीक है। ये वाला जो फाइल ऊपर में है यानी कि मेन आपका जो यही दिखाई देगा, ये इसके नीचे में है तो ये आपको ये दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पे जैसे मैं प्ले कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये जो है ऊपर में ये वाला वीडियो चल रहा है और इसके नीचे में ये वाला वीडियो है। अब मुझे जो है इस वीडियो के ऊपर जो है मास्किंग अप्लाई करना है अपने ज़रूरत के हिसाब से, तो कैसे करना है इसको आप सिलेक्ट करो और यहाँ पे देखो ये वाला जो ऑप्शन है ना यहाँ पे, ठीक है, इसको यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे देखो क्रोमा की करके लिखा हुआ आएगा, इसको आपको जो है क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो मास्क का ऑप्शन आएगा आपको, ठीक है। मास्क को आपको जो है क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको जो है मास्किंग के लिए आपको जो भी आपको डिज़ाइन चाहिए, मान लो जैसे मुझे सर्कल में चाहिए तो सर्कल में मुझे क्लिक कर देना है। अब देखो सर्कल में क्लिक करने के बाद क्या होगा, देखो इसके पीछे वाला जो वीडियो था वो वीडियो भी प्ले होगा और इसमें जो है मुझे यहाँ पे मास्किंग करना है। अब यहाँ पे मुझे अपने हिसाब से जो है, मान लो मुझे सर्कल करना है, थोड़ा सा बड़ा करना है, थोड़ा सा नीचे करना है, इस तरह से करना है। बहुत बार होता है कि अगर हम जो है लाइव स्ट्रीम करते हैं या फिर गेम प्ले हम रिकॉर्ड करते हैं या फिर कोई भी हम जो है ट्यूटोरियल हम रिकॉर्ड करते हैं तो साइड में चाहते हैं कि हमारा जो है वेबकैम से जो हमने आपको रिकॉर्ड किया है वो भी आता रहे और जो स्क्रीन में हमने जो रिकॉर्डिंग किया है हुआ रहे वो भी आता रहे। तो अब जो है इस तरह से आप जो है कर सकते हो। बहुत बार आपने वीडियोज़ में देखा भी होगा किसी और के वीडियो में, तो वो लोग ऐसे ही करते हैं, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पे मैंने ओके कर दिया। अब ओके करने के बाद मैं आपको जो है प्ले करके आपको दिखाता हूँ। और मान लो इसके पीछे आपको जो है कुछ चेंजेस चेंजेस करना है, कुछ और ऐड करना है तो ये भी आप ऐड कर दो। अब यहाँ पे मैं जो है दो तीन बैकग्राउंड में ऐड कर देता हूँ ताकि आपको जो है अच्छी तरह से पता चल जाए कि ये कैसे काम करता है। ये इसको मैं कट कर दूँगा और इसको मैं ड्रैग करके यहाँ पे ले आता हूँ, ठीक है। अब देखो मास्किंग हमारा अप्लाई हो गया है। अब जो है अलग अलग बैकग्राउंड में कैसा लगेगा आपके पास एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा। देखो मैंने अप्लाई कर दिया है। अब देखो यहाँ पे ये चल रहा है और पीछे में देखो दूसरा वीडियो भी चल रहा है। अब देखो जैसे ही अब बैकग्राउंड चेंज होगा तो आपको और क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि अपने काम को जो किस किस तरह से आप ये कर सकते हो। यहाँ पे आपने देखा ये, ठीक है, बैकग्राउंड चेंज हो गया, यानी कि इतना कोई हमने जो है मास्किंग किया है। तो अपने ज़रूरत के हिसाब से जो है इस तरह से जो है आप जो है ईजिली आप जो है मास्किंग आप कर सकते हो। और एक बार कंप्लीट होने जाने के बाद फिर एक्सपोर्ट में क्लिक करके इसको आप सेव आप कर सकते हो। अभी हम देखेंगे कि filmora से आप जो है ग्रीन स्क्रीन को कैसे आप रिमूव आप कर सकते हो। ये तो आपने मास्किंग वाला देख लिया, चलो मैं आपको शुरू से मैं दिखाता हूँ। मान लो हमारे पास ये फुटेज है, ठीक है, इसमें पूरे वीडियो में मुझे जो है ग्रीन स्क्रीन को रिमूव करना है। तो कैसे ग्रीन स्क्रीन को रिमूव किया जाता है, तो जो भी आपको जो है ग्रीन स्क्रीन का है, यानी किसी भी हरे पर्दे के सामने आपको जो है वीडियो आपको शूट कर लेना है। जैसे कि ये वाला वीडियो आप देखो, ये ग्रीन स्क्रीन के आगे में शूट हुआ हुआ है। अब इसका मुझे बैकग्राउंड इसको चेंज करना है, तो पीछे में बैकग्राउंड चेंज करने के लिए मैंने ये वाला एक जो है वीडियो मैंने लिया है। अब इसको मैं ऊपर कर दूंगा और बैकग्राउंड जो आप चेंज करोगे उसको आपको जो है नीचे में आपको कर लेना है। अब यहाँ पे अब मान लो मैं कोई भी ये वाला एक वीडियो ले लेता हूँ मैं, ठीक है, जस्ट आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए, ताकि आपको पता चल जाए कि कितना अच्छे तरह से ये काम करता है। अब देखो ये पूरा है। इससे पहले हमने जो मास्किंग में देखा था, आपको जो है कोई एक पर्टिकुलर एरिया में आप जो है मास्किंग अप्लाई करोगे, इसमें क्या है पूरा बैकग्राउंड आपको चेंज करना है, यानी कि आपको जो है पूरे वीडियो में आपको जो है इफेक्ट आपका हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसको जो ग्रीन स्क्रीन वाला जो वीडियो है उसके क्लिप को आपको एक बार क्लिक करके सिलेक्ट करना है। उसके बाद ये वाला जो ऑप्शन है ना, देखो यहाँ पे क्रोमा की लिखा हुआ आएगा, इसको आपको जो है एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपका ये वाला जो है क्रोमा की इफेक्ट इसमें ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से देखो बहुत सारी चीज़ें आपको चेंजेस करके इसको और अच्छा बना सकते हो, ठीक है। तो मैं जस्ट आपको जो है सिखाने के लिए मैं आपको मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो आप जो है मोशन ट्रैकिंग भी कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ आप यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है आपको जो है बैकग्राउंड यहाँ पे रिमूव हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। मैं यहाँ पे ओके करता हूँ, मैं इसमें और कुछ चेंजेस मैं नहीं करना चाहता और मैं एक बार प्ले करके आपको दिखा देता हूँ, आपको एक प्रॉपर आइडिया मिल जाए। देखो ग्रीन स्क्रीन पूरा रिमूव हो चुका है। इसके पीछे डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड आप जो है इस तरह से आप जो है दे सकते हो ताकि आप उसको जो है एक अच्छी तरह से पता चल जाए। अब मैं इसके पीछे आपको एक आ, एक मान लो एक नॉर्मल जो है वाइट बैकग्राउंड भी ऐड करके मैं आपको मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको और अच्छी तरह से पता चल जाए कि इसकी जो है क्वालिटी आपको कैसे मिलेगी। तो चलो मैं वाइट बैकग्राउंड भी मैंने आपको ऐड कर दिया, इसको मैं एक बार प्ले करके मैं दिखा देता हूँ। दे दे ये देखो, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप जो ईजिली जो है क्रोमा की की मदद से ग्रीन स्क्रीन को या फिर आपका कोई भी आपका बैकग्राउंड है उसको आप ईजिली आप रिमूव आप कर सकते हो। अब चलो फटाफट ये देख लेते हैं कि filmora 11 में जो है ऊपर में जो डैशबोर्ड में जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं ना उसका क्या क्या काम है और कैसे आप इसको यूज़ में ला सकते हो। मैं फटाफट आपको मैं दिखा रहा हूँ, बहुत ही ईजी है, देख लो, आपको देख के मज़ा आ जाएगा। यहाँ पे देखो मीडिया में हम क्लिक करेंगे तो कोई भी प्लस साइन में क्लिक करके आप अपने जो भी फाइल को आप जिसमें आप काम करना चाहते हो वो इस जो है डैशबोर्ड में ले आओ और डैशबोर्ड में लाने के बाद आप यहाँ से ईजिली आप कर सकते हो। यहाँ पे पहले से ही आपके पास जो है सैम्पल कलर भी मिलेंगे, इसको भी यूज़ कर सकते हो। सैम्पल वीडियो है उसको भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ज़्यादातर लोग जो है खुद के वीडियोज़ में काम करना पसंद करते हैं। तो आप जो है अपने प्रोजेक्ट मीडिया में जाके आपका जो भी फाइल है उस पर आप काम कर सकते हो, ये मीडिया के ऑप्शन के अंदर में। अब स्टॉक मीडिया में क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे पहले से ही जो आपको जो है फ्री स्टॉक फुटेज प्रोवाइड करने वाले जो वेबसाइट जो होते हैं ना तो उसका यहाँ पे जो है डायरेक्ट यहाँ पे लिंक आपको दिया गया है। आप डायरेक्ट क्लिक करके यहाँ पे जो है ना कुछ भी यहाँ पे जो है सर्च करके, मान लो जैसे बहुत बार होता है कि हमको जो है बहुत सारे फ्री फुटेज का हमको जो है ज़रूरत पड़ता है, तो हमको जो है मान लो जो है मैंने गर्ल लिखा और मैंने जो है सर्च में मैंने क्लिक किया, ठीक है। अब देखो गर्ल लिखने के बाद ही गर्ल के रिलेटेड जो भी मेरे पास जो है यहाँ पे आ जाएगा। मान लो मैं यहाँ पे पिक्साबे है, यहाँ से मैं करना चाहता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं सर्च करना चाहता हूँ मान लो, ठीक है। तो मैंने गर्ल लिखा, यहाँ पे ओके किया, तो देखो बहुत सारे हमारे पास ये वाला फ्री स्टॉक फुटेज आ गया। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट डाउनलोड करके अपने इसी टाइमलाइन में यूज़ कर सकते हो। बहुत बार आपने देखा होगा कि हमको जो है आ, जो है बाहर में जाना पड़ता है, दूसरे किसी विंडो में जाके उस वेबसाइट को खोलो, वहाँ से डाउनलोड करके अपने जो है कंप्यूटर में सेव करो, फिर वहाँ से फिर मीडिया फाइल में लाओ, यानी कि बहुत ही लंबा प्रोसेस है। यहाँ पे आप इसी विंडो में रहते हुए, यानी कि इसी डैशबोर्ड में रहते हुए यहाँ से कोई भी जो है वीडियो को जो है डायरेक्ट यहाँ पे डाउनलोड करके डायरेक्ट यहाँ से काम आप कर सकते हो। इसके साथ ही आप अपना खुद का भी यहाँ पे जो है म्यूजिक या फिर जो भी साउंड है यहाँ पे ला के उसमें आप जो है आप जो है एडिट आप कर सकते हो। इसके बाद आता है Title. Title में क्या है, किसी भी आप जो है वीडियो के ऊपर में या फिर किसी भी चीज़ के ऊपर में अगर आप टेक्स्ट लिखना चाहते हो तो वो कैसे लिखा जाता है वो मैं आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं मीडिया में गया तो मान लो जैसे मैंने एक वीडियो मैंने लिया, एक वीडियो को मैं आपको मैं करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। मान लो जैसे मैं यहाँ पे इसको मैं प्ले कर रहा हूँ, मान लो देखो ये हमारा जो है, ये हमारे पास ये वीडियो है, ठीक है। अब इसके ऊपर मुझे कुछ लिखना है, तो लिखने के लिए क्या करना है, टेक्स्ट में जाना है। यहाँ पे देखो पहले से ही आपको आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ड्रैग किया, मुझे ये पसंद आया, ठीक है, स्टार्टिंग में लिया, यहाँ पे मैंने रख दिया। अब देखो देखो मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखो जैसे मैंने किया, यहाँ पे देखो यहाँ पे ये वाला आ गया। अब इसको मुझे अपने हिसाब से कुछ लिखना है, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, डबल क्लिक किया, और डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जो है कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वीडियो एडिट, वीडियो एडिट मैंने लिखा। अब मुझे जो है इसका जो है फ़ॉन्ट भी मुझे चेंज करना है, तो यहाँ से जो है मैं फ़ॉन्ट भी जो है ईजिली मैं चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे मैंने देखो इसका फ़ॉन्ट भी चेंज कर दिया, इसको मैंने ओके कर दिया। अब इसको मैं जो है ऊपर नीचे करके बड़ा छोटा भी कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऐसे किया, यहाँ पे मैंने ऐसे करके ऐसे लिख दिया। तो किसी भी वीडियो के ऊपर में आप जो है कुछ भी इसको भी देखो, कुछ भी ऐसे करके फिर ऐसे मैं प्ले करके आपको मैं दिखाता हूँ। देखा आपने, तो इस तरह से जो है किसी भी वीडियो के ऊपर पे कोई भी टेक्स्ट लिखना हो ना, तो यहाँ से आप जो है लेके आप जो है टेक्स्ट आप जो है लिख सकते हैं। अब इसके बाद जो ऑप्शन है वो है Transition का। इसमें आप जो है कैसे आप यूज़ कर सकते हो वो भी मैं आपको मैं बता दे रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे आपको जो है दो तीन आपको जो है वीडियो में ले लेता हूँ, ताकि आपको जो है ईज़िली आपको समझ में आ जाए कि ये कैसे होता है, ठीक है। अब देखो Transition का मतलब ये होता है कि नहीं, यानी कि एक वीडियो से दूसरे वीडियो तक जाने में, ठीक है, जैसे कि मान लो जैसे एक वीडियो ख़त्म हो रहा है, देखो जैसे ये वीडियो ख़त्म होगा, जैसे दूसरा ये डायरेक्ट चला गया। तो आपने देखा कि बहुत सारी वीडियोस ऐसी होती हैं कि जब एक वीडियो से जब दूसरे वीडियो में जाता है तो कुछ इफेक्ट ऐड होता है। तो दोनों वीडियो के एक वीडियो से दूसरे वीडियो में जाने में जो इफेक्ट होता है उसी को हम जो है Transition बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, यानी बहुत सारा दिया गया, आपको जो मर्जी आप यहाँ पे कर सकते हो। तो मान लो जैसे कि मैंने ये वाला सिलेक्ट किया, मैंने सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे इसको मैं यहाँ पे बीच में ले आया, ठीक है, इसको मैंने ये कर दिया। अब ये वाला और एक मैं यहाँ पे ले आया मैं, ठीक है, और फिर यहाँ पे पहले बार यहाँ पे देखो ये वाला डाउनलोड वाला ऑप्शन है, जब पहली बार यूज़ करोगे तो ये आपके डैशबोर्ड में ही यानी कि ये डाउनलोड हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको ये डाउनलोड आपका नहीं होगा। तो इस तरह से जो पसंद है आप ये कर लो। अब ये भी मुझे ठीक लग रहा है तो इसको भी मैंने कर दिया, यहाँ पे ये सेव भी हो गया और यहाँ पर ऑटोमेटिक आपके डैशबोर्ड में ये डाउनलोड भी हो जा रहा है, ठीक है। तो जिस वजह से आपको जो है, और ये भी मुझे पसंद आ रहा है तो यहाँ पे मैं साइड में भी कर सकता हूँ, ठीक है, ये भी आप देख लो, किसी भी वीडियो के स्टार्टिंग और एंड में भी आप कर सकते हो। अब मैंने चलो मैंने कर लिया, अब मैं आपको प्ले करके एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ।
देखो ये एक चेंज हुआ, अब और एक बार ये चेंज होगा, देखो ये इस स्टाइल से चेंज हुआ। अब यहाँ पे मैं फास्ट कर देता हूँ थोड़ा, अब यहाँ पे ये ऐसे चेंज होगा। अब लास्ट में जब एंड होगा तो देखो ये इस तरह से आपका एंड हो जाएगा। तो इस तरह से ना आप अपने ज़रूरत के हिसाब से आप जो है कोई भी Transition ऐड कर सकते हो। अब इफेक्ट की बात करें तो इफेक्ट का मतलब क्या है, यानी कि आप अपने जो है वीडियो के ऊपर में कोई भी इफेक्ट डालना चाहते हो आप डाल सकते हो। मान लो जैसे ब्लर करना है या कोई स्टिकर ऐड करना है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया, कुछ भी कर सकते हो। मान लो एग्जाम्पल के लिए जैसे कि ये वाला है, ठीक है ना, ये वाला है वीडियो। अब इसके ऊपर मुझे जैसे इफेक्ट ऐड करना है तो मान लो जैसे ये वाला चीज़ मैंने लिया और यहाँ पे मैंने ऊपर मैंने रख दिया, तो ये जो है बस इतने फाइल के ऊपर ही ये जो है काम करेगा। जैसे कि यहाँ पे देखो जहाँ तक है ये ऐसे हुआ, जैसे ये ख़त्म हुआ ऐसे ये चला गया। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास पूरा वीडियो है, पूरा वीडियो के ऊपर ही हमको इफेक्ट ऐड करना पड़ता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट इसको सेलेक्ट करो और ड्रैग करके वीडियो के ऊपर ले जाकर छोड़ दो। अब प्ले करोगे ना तो आपको जो भी वीडियो रहेगा पूरे वीडियो के ऊपर जो है इस तरह का इफेक्ट आपका ऐड आपका हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, ब्लर करना है, फ्रेम साइज है, बहुत सारे स्टिकर के साथ है, जैसा मर्जी आप हिसाब से आप ये कर सकते हो। अब इसके बाद बात करते हैं Elements की। एलिमेंट में का मतलब क्या होता है कि बहुत बार ऐसा होता है कि वीडियो के ऊपर में हमको जो है कुछ एरो का दिखाने का ज़रूरत पड़ता है या कुछ हमको स्टिकर ऐड करना पड़ता है, तो इस चीज़ आप यहाँ से आप कर सकते हो। मान लो जैसे यहाँ पे ये है, अब यहाँ पे मुझे जो है एरो का साइन मुझे दिखाना है, यानी इसी इसी टाइप में। तो यहाँ यहाँ पे पहले देख लो आपको कहाँ पे एरो का साइन चाहिए आपको, यानी कि मुझे यहाँ पे यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे एरो आ जाए, तो यहाँ पे इसको ड्रैग करो, ड्रैग करके यहाँ पे ले जाके छोड़ दो यहाँ पे, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे जाएगा एरो ऐसे आ जाएगा। अब इसको मुझे सेलेक्ट करना है, एक बार डबल क्लिक करके अब इसको जो बड़ा छोटा करके जैसे आपको चाहिए, जैसे आपको करना है, इसको अगर राउंड करना है तो यहाँ से इसको जो घुमा लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ठीक है। अब देखो मैं प्ले इसको मैं करता हूँ कैसे काम करेगा, और इसको जहाँ पे रखना है उसको ड्रैग करके वहाँ पे आप रख सकते हो। एक बार मैंने प्ले किया, यहाँ पे देखो, देखा आपने, ये देखो। तो इस तरह से जो है आप जो है Elements को आप यूज़ में लाके आप जो है ईजिली काम को आप जो है वीडियो एडिट को आप आसान बना सकते हो। अब इसके बाद जो ऑप्शन है वो है Split Screen का ऑप्शन है। यहाँ पे देखो बहुत सारे जो है Split Screen का जो है फॉर्मेट आपको दिया गया है, यानी कि एक ही फ्रेम में आप जो है दो तीन स्क्रीन आप जो है ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देखो तरह तरह के डिफरेंट डिफरेंट तरह के डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन का सब दिया गया, आपको जो पसंद आप यहाँ पे कर सकते हो। तो मान लो जैसे इसको मुझे यूज़ करना है या फिर इसको मुझे यूज़ करना है, मुझे दिखाना है, तो क्या करना है, मैं इसको जो है सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करके ड्रैग करके अपने जो है टाइमलाइन पे यहाँ पे ले आऊँगा। जैसे टाइमलाइन पे ले आऊँगा, यहाँ पे देखो वन टू थ्री करके आ गया। और आप कोई भी आपका जो है वीडियो फुटेज है उसको यहाँ पे ड्रैग करके ले लो। मैंने इसको ड्रैग किया, इसको ड्रैग करके यहाँ ले गया, इसको मैं बीच में ले गया। आपको सिर्फ ड्रैग कर करके अपने वीडियो को यहाँ पे ले आना है। अब देखो यहाँ पे आप जो है ना क्लिक करके उसको जो है एडजस्ट भी आप कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे कि ये है लेफ्ट राइट कैसे एडजस्ट करना है ये कर सकते हो। इसको मुझे कहाँ रखना है बीच में ऐसे रख सकते हो। इसको मुझे कहाँ पे ऐसे जाना है, कहाँ पे ऐसे रखना है, इसको आप जो है ऐसे रख सकते हो, ठीक है। और एक बार मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ ये कैसे होगा। यहाँ पे देखो ये ठीक है, अब देखो ठीक से आपने देखा कितने अच्छी तरह से ये जो है Split Screen का जो है ऑप्शन आप यूज़ में ला सकते हो, यानी कि इस तरह से जो है Split Screen को भी आप यूज़ आप कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में आपने जो है filmora 11 के बारे में डिटेल में जानकारी आपने ले लिया है, यानी कि आप हर चीज़ आप जो है वीडियो एडिटिंग आप जो है filmora 11 से आप कर सकते हो। उसके लिए आपको और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। शुरू से लेकर एंड तक मेन मेन सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया है। अगर आप जो है filmora 11 को डाउनलोड करके यूज़ करना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मैंने दे दिया है, वहाँ से आप जो है इसको डाउनलोड करके यूज़ में आप ला सकते हो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो, बहुत मेहनत लगी है आपके लिए इस वीडियो को बनाने के लिए। चलिए मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ।